भाई स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, which is a part of Unacademy. Hope so I am visible to everyone and audible to everyone. नमस्कार दोस्तों, करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। और जो बच्चा पहली बार इस क्लास में जुड़ रहा है या मुझसे पहली बार पढ़ रहा है, उन सभी को बता दूं कि हमने एक सेशन स्टार्ट किया है, एक free theory crash course start किया है जो कि कल स्टार्ट किया था। ठीक है, कल पहली क्लास हुई थी 6:45 पीएम पर और आज इसकी दूसरी क्लास है 6:45 पीएम पर। ये जो क्रैश कोर्स है ये कंप्लीटली हर एक स्टूडेंट के लिए जो एग्जाम की तैयारी कर रहा है और जिसको थ्योरी पढ़नी है फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो जनरल स्टडीज की जो थ्योरी है वो हम पढ़ने वाले हैं फ्री ऑफ कॉस्ट आज रात को शाम को, ठीक है, 6:45 पीएम पे। ठीक है, दिमाग पर रखिएगा, जितने बच्चे देख रहे हैं सभी के सभी देखिएगा जरूर। ठीक है, सभी के सभी देखिएगा जरूर। ठीक है, बाकी आप मेरा प्रोफाइल जरूर फॉलो कर लेना, सारे के सारे जितने बच्चे देख रहे हैं प्रोफाइल को फॉलो जरूर करिएगा। ठीक है, प्रोफाइल को फॉलो जरूर करिएगा जितने बच्चे देख रहे हैं। ठीक है, ये मेरा प्रोफाइल है अमनदीप शर्मा। ठीक है, अमनदीप शर्मा आप अनअकैडमी पे सर्च करें, जितने बच्चे देख रहे हैं शेयर करो यार सेशन को, क्योंकि आज हम महा मैराथन करने वाले हैं। बायोलॉजी स्टार्ट करेंगे और उसके बाद खत्म भी करेंगे। 200 से 300 क्वेश्चन हम सोल्व करने वाले हैं, जो कि इंपॉर्टेंट 200 से 300 क्वेश्चन है, उन्हें हम सोल्व करने वाले हैं। ठीक है, दिमाग को रखिएगा। ठीक है, उन्हें हम सोल्व करने वाले जितने बच्चे देख रहे हैं। ठीक है, ये क्लास आप याद रखिए कि जैसे आप अनअकैडमी मुझसे जुड़ते हैं ना, तो आपको सुबह 10 बजे, जैसे मैं आज आपको यहां पे क्लास करा रहा हूं, लेकिन अदरवाइज मैं आपको अनअकैडमी पे सुबह 10 बजे स्टैटिक जीके सीरीज कराता हूं, जिसके लिए आपको मेरा प्रोफाइल फॉलो कर लेना चाहिए और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। ठीक है, सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने शेयर करिएगा सेशन को, जितने बच्चे देख रहे हैं सेशन को शेयर करिएगा। पहला क्वेश्चन, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चे, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। ठीक है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? पहला question, which among the following is called the anti sterility vitamin? जल्दी से बताइएगा इसमें से कौन सा एंटी स्टेरिलिटी विटामिन है, जल्दी से कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, एंटी स्टेरिलिटी विटामिन कौन सा है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
ठीक है, चलिए आंसर क्या है इसका बच्चे? विटामिन ई इसका आंसर है, ठीक है, दिमाग रखिए विटामिन ई इसका आंसर है। जितने बच्चे देख रहे हैं एंटी स्टेरिलिटी विटामिन की अगर मैं बात करूं तो विटामिन ई जो है, ठीक है, इसका दूसरा नाम भी कभी कभी पूछा जाता है कि भैया विटामिन ई का दूसरा नाम क्या है, तो याद रखिएगा विटामिन ई का दूसरा नाम क्या है? टोकोफेरोल्स, ठीक है, टोकोफेरोल जो है विटामिन ई का दूसरा नाम है, कभी कभी ये भी पूछा जाता है। कहने का मतलब है विटामिन ई या टोकोफेरोल की अगर कमी होगी, ठीक है, अगर कमी होगी तो स्टेरिलिटी होती है मैन और, ठीक है, वुमेन में, ठीक है, दिमाग रखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है जो विटामिन का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलिए बाकी आप सुप्रीम साइंस बैच के कोर्सेज भी स्टार्ट हो चुके हैं, आप इसके लिए live Aman refer code use कर सकते हैं। मैं ये कोर्स रेलवे में लेके आ रहा हूं, तो गोल रेलवे सिलेक्ट करिएगा बच्चों, रेलवे सिलेक्ट करके गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करके मंथ सिलेक्ट करके रेफर कोड में रेफर कोड डालिएगा लाइव अमन फॉर डिस्काउंट, ठीक है। ये कोर्सेज मैं 10 दिसंबर से लाइव कर चुका हूं, इसकी क्लासेस 20 दिसंबर से होने वाली हैं, 20 दिसंबर से इसकी क्लासेस होंगी। कोर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सुप्रीम साइंस बैच है, सारा का सारा थ्योरी फॉर्म में पढ़ाया जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन देखिएगा, from which among the following part of plant chinon is obtained, जल्दी से बताइएगा प्लांट के कौन से पार्ट में से जो है बच्चे चिमनोन ऑब्टेन होता है। क्वेश्चन का आंसर बताइए, क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर क्या है? बड़ा सरल सवाल है, आंसर क्या है? छाल में से, ठीक है, पेड़ की जो छाल होती है ना उसमें से चिमनोन मिलता है, और चिमनोन के बहुत सारे फायदे हैं, ठीक है, मलेरिया से संबंधित और भी बहुत सारे फायदे हैं। शेयर करिए सेशन को, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, ठीक है। प्लांट एनिमल से डिफरेंट होता है, ठीक है, पूछा गया है किस चीज में plant differ from animal in having what, जल्दी से बताइए किस चीज में जो है प्लांट एनिमल से डिफरेंट होता है। कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। प्लांट एनिमल से डिफरेंट होता है किस चीज में, कमेंट करिएगा। सरल सवाल है, बहुत ही ज्यादा सरल सवाल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चा, जल्दी से बताइएगा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए लोकलाइज्ड ग्रोथ में प्लांट और एनिमल को कंपेयर करें तो उनकी जो ग्रोथ है वो लोकलाइज होती है, ठीक है, लोकलाइज ग्रोथ में चेंज होता है, ठीक है, इस वजह से जो है बच्चे हम यूज करते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर ये है, ठीक है, बताइए consumption of high amount of which of the following में कोज द क्रियोसिस, बताइए किसको जब अगर हम बहुत ज्यादा मात्रा में, अधिक मात्रा में सेवन करेंगे तो क्रियोसिस होगा। कमेंट करिएगा किसको कंज्यूम करने से, क्या इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताइएगा, किसको कंज्यूम करने से बहुत ज्यादा अधिक मात्रा में क्रियोसिस हो सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से कमेंट करिएगा।
ठीक, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर बच्चे जल्दी से बताएं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, किसको अधिक मात्रा में कंज्यूम करने पे होगा? ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अल्कोहल, शराब अगर कंज्यूम करते हैं ना, वो भी कौन सी? मिथनॉल फॉर्म, ठीक है, कौन सी? मिथनॉल फॉर्म जो है, मिथनॉल फॉर्म अल्कोहल अगर ज्यादा कंज्यूम करते हैं तो वो क्या है, कैरियोसिस कर सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, Calcium is required in plants in the formation of which of the following. क्या है इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, प्लांट में कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है किस फॉर्म में? ठीक है, आंसर क्या है? आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का? Calcium is required in plant in the formation of which of the following. Answer क्या है? सेल वॉल बनाने के लिए प्लांट में कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, सेल वॉल बनाने के लिए प्लांट में कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है। Which among the following is not correctly match, इसमें क्या करेक्टली मैच नहीं है जल्दी से बताइएगा। ठीक है, मैक्सिला कार्नियल बोन, ठीक है, ल्यूनेट, ठीक है, this one. देखिए सारे के सारे में से ये जो है गलत दे रखा है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का answer, how many bones found in human skeleton और द बॉडी, जल्दी से बताइएगा, बड़ा सरल सवाल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, ह्यूमन स्केलेटन में और बॉडी में क्या कितनी बोन्स पाई जाती है, आंसर क्या है? बड़ा आसान, 2000। ठीक है, where is botanical survey of India headquarter located, जल्दी से बताइए, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर कहां पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर कहां पे लोकेटेड है, कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। शेयर करिएगा सेशन को साथ के साथ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, दिमाग पर रखिए, कोलकाता में लोकेटेड है बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के headquarter. Botanical survey of India के हेडक्वार्टर कहां पे, ठीक है, कोलकाता में है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, हमारे शरीर की जो सबसे लंबी हड्डी होती है वो कौन सी होती है? क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर बताएगा, हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी जो है वो कौन सी होती है? क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर स्पाइनल कॉर्ड है या फेमूर है, जल्दी से बताएगा, स्पाइनल कॉर्ड है या फेमूर है, इस क्वेश्चन का आंसर बताएं क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, आंसर क्या है बच्चे, फेमूर इसका आंसर है। ठीक है, दिमाग में जांघ की जो हड्डी होती है वो सबसे लंबी हड्डी होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको रेलवे में बहुत मिलते हैं। ठीक है, रेलवे में ऐसे क्वेश्चन जरूर मिलते हैं। एक और क्वेश्चन देखिएगा, the age of tree is determined by which of the following. ठीक है, किसी भी पेड़ की आयु अगर हमें निर्धारित करनी है तो वो हमें कैसे पता चलेगा? क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर बताइएगा, क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर क्या है? ठीक है, कैसे पता चलेगा? क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर क्या है बच्चे? ग्रोथ से, विकास से। हम सिर्फ हाइट से नहीं पता लगा सकते कि पेड़ कितना पुराना है, उसकी आयु कितनी है। ठीक है, हमें ओवरऑल ग्रोथ को मेजर करना पड़ता है जिससे हमें पता चलता है। ठीक है, दिमाग रखेगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, एस एन बोस। एक और क्वेश्चन देखिए, in human skeleton examination is generally done for which of the following, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, in human skeleton examination is generally done for which of the following, brain power, internal age, inter height, distance, जल्दी से बताइए किसके लिए, कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएं। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, आंसर क्या है बच्चे, हम ह्यूमन स्केलेटन को एग्जामिन करते हैं ना, अगर आप कभी देखते हैं कि भाई ह्यूमन स्केलेटन को एग्जामिन किया है तो उसका कारण क्या है, ठीक है, प्रमुख कारण क्या होता है, इंटरनल एज, आंतरिक आयु का पता लगाने के लिए। ठीक है, आंतरिक आयु का पता लगाने के लिए। ठीक है, दिमाग को रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, कब से क्लास स्टार्ट हुई है दोस्त, अभी 10 बजे स्टार्ट हुई है। ठीक है, 10 बजे स्टार्ट हुई है, अच्छी लंबी मैराथन करेंगे, 2 घंटे एटलीस्ट, जिससे हम क्वेश्चन क्या है कर सके। ठीक है, क्वेश्चन हम कवर कर सकें, सभी धीरे धीरे जुड़ जाओ। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, how many muscles are found in our body. ठीक है, हमारे शरीर में कितनी मांसपेशियां हैं। ठीक है, अभी हमने स्केलेटन का क्वेश्चन किया, बहुत सरल सवाल था, लेकिन अगर आपसे मांसपेशियों का पूछा जाए तो कितनी मांसपेशियां हैं, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, आंसर बताएं इस क्वेश्चन का answer, how many muscles are found in our body, जल्दी से कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, हमारे शरीर में कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं, कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, कितनी मांसपेशियां पाई जाती है, आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का। ठीक है, आंसर क्या है दोस्त इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, 656। ठीक है, muscles are there in our human body. ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिए, how many ठीक है non skeleton muscles found in our body. ठीक है, आसान क्वेश्चन है, 700। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिए, what is the hard enamel layer of the teeth, जल्दी से बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, what is the hard enamel layer of the teeth, दांतों की जो सबसे कठोर परत होती है वो कौन सी होती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, what is the hard enamel, ठीक है, लेयर ऑफ टीथ, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। देखो थोड़ा सा स्पीड में क्वेश्चन सोल्व करो, जितनी स्पीड में करोगे उतना ही क्या बोलते हैं हम ज्यादा क्वेश्चंस कर पाएंगे। ठीक है, जितनी स्पीड में क्वेश्चंस करोगे। ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इसका, कैल्शियम हाइड्रोक्सपटाइट जो है, this is the hard layer of the teeth. Important question है, नया क्वेश्चन है, आप सभी ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही पढ़िए जितने बच्चे देख रहे हैं, मतलब ऐसे अलग अलग क्वेश्चन अगर आप पढ़ोगे ना एग्जाम में आएंगे तो आप ही को एडवांटेज है और किसी को एडवांटेज नहीं है। ठीक है, दिमाग करके hard enamel layer of the teeth क्या है, हाइड्रो, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोपैटाइट इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। ये नहीं कर रहे क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का answer which among the following are called the scavengers of the ecosystem, निम्नलिखित में से किसे इकोसिस्टम का स्कैवेंजर्स कहा जाता है, कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर क्या है। ठीक है, किसे स्कैवेंजर्स ऑफ द इकोसिस्टम कहा जाता है, क्वेश्चन का आंसर बताइए, क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा।
ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इसका? फंजाई और बैक्टीरिया इसका आंसर है। फंजाई और बैक्टीरिया को स्कैवेंजर्स कहा जाता है इकोसिस्टम का, ठीक है, दिमाग रखिएगा, स्कैवेंजर्स कहा जाता है इकोसिस्टम का फंजाई और बैक्टीरिया को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। इसका जो पिछला क्वेश्चन है उसका आंसर कैल्शियम फॉस्फेट मत लगाइएगा, क्वेश्चन को पूरा पढ़ो, ठीक है, एलएम की बात नहीं हो रही है, ठीक है। सारे क्वेश्चन अलग लेके आया हूं, बायोलॉजी के जितने भी क्वेश्चन होंगे सारे इंपॉर्टेंट नए क्वेश्चन है सारे के सारे, ठीक है। चलिए अलग अलग क्वेश्चन में से एक है, ठीक है। बताइए जाओ, जबड़ा जो होता है किसमें नहीं होता? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, जबड़ा जो होता है किसमें नहीं होता? कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर क्या होगा, ठीक है। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जबड़ा किसमें नहीं होता? जितने बच्चे देख रहे हैं इसी सीरीज को मैं सुबह दस बजे अनअकैडमी पे भी स्टार्ट करने वाला हूं, ठीक है। जितने बच्चे देख रहे हो सुबह दस बजे, ठीक है, अनअकैडमी पे भी स्टार्ट करने वाला हूं कल से, ठीक है। आंसर क्या है? प्रोटोकोडेट्स इसका आंसर है, ठीक है। किसमें नहीं होता? बर्ड्स में होता है, फिशेस में और रेप्टाइल में, तीनों में होता है, लेकिन भाई प्रोटोकोडेट्स में नहीं होता जबड़ा, ठीक है। दिमाग रखेगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर क्या है, ठीक है, सी इसका आंसर है, जबड़ा किसमें नहीं होता, ठीक है, उसका क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है। और ऐसे ही क्वेश्चन जो एक वर्ड का क्वेश्चन है और उसमें ऑप्शन भी बड़े आसान से दिखाई दे रहे हैं, ऐसे क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रेलवे के लिए आते हैं। Which part of the elephant convert in the form of elephant teeth, जल्दी से बताएगा, ठीक है, आंसर बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाथी का कौन सा भाग हाथी के दांत के रूप में परिवर्तित होता है? कमेंट करिए, ठीक है। हाथी के दो दांत होते हैं, दिखाने के और खाने के और, तो उसी हिसाब से क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। हाथी के शरीर का कौन सा भाग है जो कि हाथी के दांतों में परिवर्तित होता है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, नया क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताइएगा। हाथी के शरीर का कौन सा ऐसा दांत है जो कि, ठीक है, हाथी के शरीर का कौन सा ऐसा भाग है जो कि हाथी के दांतों में परिवर्तित होता है? इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का आंसर बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इसका, दिमाग को रखिए, सेकेंडरी टिथ, ठीक है। प्राइमरी टिथ आप सभी जानते हैं, ठीक है, प्राइमरी टिथ आप सभी जानते हैं, सेकेंडरी टिथ जो है, ठीक है, वो जो है हाथी के शरीर का भाग होता है जो कि दांतों में परिवर्तित होता है, ठीक है। चलिए, और सबसे महंगा बिकता भी यही है, ठीक है, सेकेंडरी टिथ। एक और क्वेश्चन देखिए, एक इन्वर्टिब्रेट में क्या नहीं होता? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर बताएगा, एक इन्वर्टिब्रेट में क्या नहीं होता? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा। इन्वर्टिब्रेट में क्या नहीं होता? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर बताओ, सारे के सारे जितने बच्चे देख रहे हैं सभी के सभी कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। इन्वर्टिब्रेट में क्या नहीं होता, आंसर है, ठीक है, नोटकोड नहीं होता। बाकी बॉडी कैविटी होती है, ठीक है, हिमोक्यूल होता है, गिल्स ऑब्वियसली होती है, ठीक है, दिमाग को रखेगा, लेकिन नोटकोड नहीं होता है। क्वेश्चन मुश्किल है यार बहुत सारे, ठीक है, क्वेश्चन मुश्किल है, ठीक है, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है।
एक अच्छा क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में मिल सकता है। इन्वर्टिब्रेट्स पे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। रेलवे में ऐसे क्वेश्चन बहुत मिलने वाले हैं, इन्वर्टिब्रेट्स के ऊपर हो गया, ठीक है, प्लांट किंगडम हो गया, एनिमल किंगडम हो गया, ठीक है, ब्लड का चैप्टर हो गया, इन सब पे बहुत सारे क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है। अगर आप इन सभी की थ्योरी भी पढ़ना चाहते हो ना फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आपको सुबह 10 बजे कल से आपको अनअकैडमी पे सेशन मिलने वाला है, उसको जरूर देखिएगा, ठीक है। आप मेरा प्रोफाइल फॉलो करके देख सकते हो अगर आप बेसिक से एडवांस पढ़ना चाहते हो, ठीक है। जेनरा प्लेंट्रम जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई, कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर क्या है। जेनरा प्लेंट्रम बुक जो है ये किसके द्वारा लिखी गई, क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर बताएगा, ठीक है। आंसर क्या है, जनरल प्लेंट्रम बुक किसके द्वारा, लेनिकस के द्वारा, किसके द्वारा, लेनिकस के द्वारा, ठीक है। हाँ जी, which antigen is present in O blood group, बताइएगा ओ ब्लड ग्रुप में कौन सा एंटीजन होता है, जल्दी से बताएगा, या फिर होता ही नहीं है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, होता है कि होता ही नहीं है, जल्दी से बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर बताएगा, ठीक है। कौन सा एंटीजन प्रेजेंट होता है ओ ब्लड ग्रुप में, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, आंसर क्या है इसका, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, होता ही नहीं है, नाइदर ए नाइदर बी, ठीक है। क्यों? क्योंकि एंटीजन की जगह एंटीबॉडीज होती हैं जो कि ए और बी दोनों होते हैं और दोनों कभी सेम नहीं हो सकते, ठीक है। क्योंकि ब्लड ग्रुप ओ की एंटीबॉडी होती है, ठीक है, एंटीबॉडी होती है ए और बी, जिसकी वजह से एंटीजन नहीं हो सकता, तो ये आंसर है इसका, नाइदर ए नोर बी इसका आंसर है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा मुश्किल है, अगर आपने ब्लड केमिस्ट्री नहीं पढ़ी है तो नहीं आएगा, क्योंकि इसमें पूरा एंटीजन एंटीबॉडी का पूरा कंसेप्ट समझना पड़ता है, ठीक है, कि किसका एंटीजन होता है, किसका एंटीजन नहीं होता, किसकी एंटीबॉडी होती है, किसकी एंटीबॉडी नहीं होती, ये पूरा कंसेप्ट समझना पड़ेगा आपको, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, ये नहीं कर रहे क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का बताइए, in which among the following organ, ठीक है, बोमेन कैप्सूल्स आर फाउंड। बड़ा आसान क्वेश्चन है, जल्दी से बताएगा, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम का पार्ट है, किसका, एक्सक्रीटरी सिस्टम का पार्ट है, बताइए बोमेन कैप्सूल जो है कौन से, ठीक है, बॉडी के ऑर्गन में है। कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, और शेयर करो यार सेशन को, सारे के सारे जितने बच्चे देख रहे हैं सेशन को शेयर करिएगा, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, बोमन कैप्सूल जो है बच्चे किसके अंदर पाए जाते हैं, कौन से ऑर्गन के अंदर, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर है इसका किडनी में, किसमें, किडनी में पाए जाते हैं। The presence of what district, अभी एक क्वेश्चन हुआ था ना प्लांट और एनिमल में डिफरेंस पता करना है तो यार क्या तरीका होगा, ठीक है, और आपने कहा लोकलाइज ग्रोथ जो है उसका आंसर होगा, ठीक है। अभी एक क्वेश्चन करा है लोकलाइज ग्रोथ का क्वेश्चन कि भैया प्लांट और एनिमल में डिफरेंट पता करना है तो लोकलाइज ग्रोथ का आंसर होगा, ठीक है, होता है। लेकिन अब यहाँ पे लोकलाइज ग्रोथ तो क्वेश्चन में दे ही नहीं रखा ना ऑप्शन में दे रखा, ठीक है। अब दोबारा पूछ रहा है what the presence of what distinguish a plant cell and animal cell, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। अब आंसर क्या होगा, क्लोरोप्लास्ट होगा या सेल वॉल होगा, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट होगा या सेल वॉल होगा, जल्दी से बताएगा क्या आंसर होगा, ठीक है। थोड़ा सा अजीब सा क्वेश्चन है लेकिन आते हैं ऐसे मुश्किल क्वेश्चन। आंसर क्या है इसका, क्लोरोप्लास्ट या सेल वॉल, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का? आंसर इसका क्लोरोप्लास्ट रखिएगा, सेल वॉल मत रखिएगा, ठीक है, दिमाग रखिएगा, सेल वॉल मत रखिएगा, क्योंकि हम प्लांट की बात करते हैं तो प्लांट में क्लोरोप्लास्ट होता है, एनिमल में नहीं होता है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है। Unacademy पे आप जुड़ सकते हैं, ठीक है, आपको लिंक मिल, आप सर्च करिए अमनदीप शर्मा, आपको मिल जाएगा लिंक, ठीक है। जल्दी से बताइएगा, wisdom molar is which of the following molar, first second third और फोर्थ। जल्दी से, चार मोलर टीथ होते हैं, उसमें से विजडम मोलर जो है बुद्धि की दाढ़ कहते हैं ना, जिसे हम कहते हैं अकल दाढ़, ठीक है, जिसे हम कहते हैं अकल दाढ़, वो क्या होगी? जल्दी से, फर्स्ट मोलर होता है, सेकंड मोलर, थर्ड मोलर या फोर्थ मोलर, जल्दी से बताइएगा। चार मोलर टीथ होते हैं, ठीक है, उसमें से अकल दाढ़ जो होती है, बुद्धि की दाढ़ जो होती है, वो कौन से नंबर है, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ, जल्दी से बताइए। इजी क्वेश्चन है बहुत ज्यादा, ठीक है, इजी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चे? ठीक है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ जल्दी से, शेयर शेयर करो सेशन को, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का? आंसर है इसका थर्ड मोलर, ठीक है, आंसर क्या है इसका? थर्ड मोलर इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है ये भी। ऐसे क्वेश्चन जिनमें टर्म पूछी जाती है ना कि फ्लावरलेस प्लांट्स को हम क्या कहते हैं, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं, जल्दी से बताइएगा फ्लावरलेस प्लांट्स को हम क्या कहते हैं, कमेंट करिएगा, ठीक है। फ्लावरलेस प्लांट, ऐसे प्लांट जिसमें फूल नहीं होते, उन प्लांट्स को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर बताइए, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर बताइएगा। याद रखिएगा अभी आज रात को भी 8 बजे मैराथन होगी, 8 बजे हम रात को क्या पढ़ने वाले हैं? ज्योग्राफी पढ़ने वाले हैं, 2 घंटे, ठीक है। जैसे अभी हम बायोलॉजी कवर कर रहे हैं ना, जैसे अभी हम बायोलॉजी कवर कर रहे हैं, वैसे ही अभी हम रात को 8 बजे ज्योग्राफी कवर करेंगे, 200 क्वेश्चन, ठीक है। दोबारा जीके विद अमन सर रात को सर्च करेगा यूट्यूब पे, आपको मेरी क्लास मिल जाएगी। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बच्चे? ठीक है, क्रिप्टोगाम्स कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिप्टोगाम्स कहते हैं। फ्लावरलेस प्लांट्स को हम क्या कहते हैं? क्रिप्टोगाम्स कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। बताइए, ये आसान क्वेश्चन है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? कमेंट करिए, क्वेश्चन पढ़ो और आंसर बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। सरल सवाल है, ठीक है। ब्रायोफाइट्स को हम कभी कभी एम्फीबियन प्लांट्स भी कहते हैं, और पूछा कि किस कारण से हम ब्रायोफाइट को एम्फीबियन प्लांट्स कहते हैं, किस कारण से हम ब्रायोफाइट को एम्फीबियन प्लांट्स कहते हैं, ठीक है, ठीक है। सर इस मैराथन में कितने क्वेश्चन हैं? डियर 200 से 300 क्वेश्चन होंगे अच्छे खासे, जो क्वालिटी क्वेश्चन जो है 200 से 300 होंगे, ठीक है, वो आप करिए। और उसके बाद रात को 8 बजे ज्योग्राफी की मैराथन भी होगी, 200 से 300 क्वेश्चन, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बच्चे? ठीक है, ब्रायोफाइट्स को हम एम्फीबियन प्लांट किस लिए कहते हैं? एम्फीबियन का मतलब होता है जो कि वाटर और लैंड एरिया दोनों में पाता है, ठीक है, ठीक है, इसी वजह से इसका आंसर भी क्या है, are found in both in water and land, ठीक है, इसलिए ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियन प्लांट्स भी कहा जाता है। एक आसान क्वेश्चन है, सरल सवाल है, क्योंकि हमें एम्फीबियंस के बारे में पता होगा।
ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे इंपॉर्टेंट है यार, 200 के 200 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस और टेलोफेस, ये सभी जो स्टेज हैं वो किस प्रोसेस से रिलेटेड है, किस प्रोसेस से संबंधित, जल्दी से बताइए किस प्रक्रिया से संबंधित है। प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस, टेलोफेस, बड़ा सरल सवाल है। क्या इस क्वेश्चन का आंसर? ये चारों की चारों जो स्टेजेस है वो किससे संबंधित है, कौन सी प्रोसेस से संबंधित है? क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर क्या है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर क्या है बच्चे? मिटियोसिस और मायोसिस। ठीक है, मिटियोसिस और मायोसिस दोनों प्रोसेस जो है इनसे संबंधित है, प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस और टेलोफेस। एक महत्वपूर्ण सवाल है, मैं कहूंगा इस क्वेश्चन को जरूर याद रखिएगा भाई, ये क्वेश्चन आपको रेलवे में मिल सकता है। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक ठीक है, चलिए सिर्फ बायोलॉजी क्वेश्चन कर रहे हैं इधर। ठीक है, अगर आपका बायोलॉजी का इधर कवर हो जाता है तो कल सुबह से अनअकैडमी पे सुबह 10 बजे, अनअकैडमी पे सुबह 10 बजे मैं आपके लिए ये सीरीज लेके आ रहा हूं जिसमें मैं पहले केमिस्ट्री खत्म कराऊंगा फिर फिजिक्स खत्म कराऊंगा। तो उसके लिए मेरा प्रोफाइल है अमनदीप शर्मा, सर्च करिए अनअकैडमी पे, ठीक है, आपको क्लास मिल जाएगी। आप सर्च करिएगा अमनदीप शर्मा। कल से हम नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, कल से हम नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं सुबह 10 बजे अनअकैडमी फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, ठीक है, osteocytes are found in which of the following? Osteocytes किसमें पाए जाते हैं? आंसर क्या बच्चे, किसमें? हड्डी में। ठीक है, ऑस्टियोसाइट्स किसमें पाए जाते हैं? हड्डी में। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए यार, इंग्लिश पे मत जाओ हमारी, ठीक है, इंग्लिश पे मत जाओ, ठीक है, विच, चलिए हाँ जी बता इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, which are contractile protein in any muscle, जल्दी से बताइए किसी भी मांसपेशिया में कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कौन से होते हैं, जल्दी से बताइएगा। ठीक है, ठीक है, सिकुड़ा हुआ जो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होता है वो कौन सा होता है, कमेंट करेगा। Actin, myosin, actin, tropomyosin, myosin, troponin, बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए मुश्किल क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन है, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इसका, दिमाग को रखिएगा। एक्टिन और मायोसिन जो है ये क्या है, कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन है। ठीक है, मसल्स में कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन है, अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है। ठीक है, मांसपेशियों में जो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होता है वो एक्टिन और मायोसिन है। ठीक है, चलिए पीडीएफ भी मिल जाएगी आप सभी को कल सुबह, आप जब आप अनअकैडमी पे जुड़ेंगे ना, ठीक है, प्रोफाइल फॉलो कर लेना अमनदीप शर्मा आपको, ठीक है, कल सुबह इसकी भी पीडीएफ मिल जाएगी। और साथ के साथ दोस्त जितने बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, जितने बच्चे देख रहे हैं, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। अगर एक व्यक्ति जो है इंसुलिन का जो एक्शन है उसे रेजिस्टेंस करता है, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है, कौन सी तरीके की शुगर हुई है, कौन से तरीके का मधुमेह हुआ। A person develop resistance to the action of insulin, मतलब इंसुलिन का कोई प्रभाव अगर नहीं पड़ता, ठीक है, शरीर पे इंसुलिन का कोई प्रभाव अगर नहीं पड़ता तो उसे किस तरीके का मधुमेह हुआ, किस तरीके का क्या है बच्चे डायबिटीज हुई है। क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर क्या है। क्लास बड़ी लंबी चलने वाली है तो तसल्ली से जुड़ जाओ और आंसर देते रहो। आंसर क्या इसका, टाइप टू डायबिटीज। अगर पूरी बायोलॉजी पढ़नी है, ठीक है भाई, बस आया राम और गया राम वाला सिस्टम करना है तो भाई कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। जब ज्यादा सीखना होता है उसके लिए समय चाहिए होता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। अब ये इतना बड़ा क्वेश्चन दिख रहा है, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर बत्तीस का आंसर बताइए क्या है, थर्टी टू क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, ठीक है। मैं आज बस आपको इसलिए मैंने सुबह दस बजे क्लास रखी है, मैं हमेशा रात को पढ़ाता हूं, बच्चे मेरे साथ रात को ही कनेक्ट होते हैं। मैंने सुबह इसलिए क्लास रखी है क्योंकि मैं सुबह कल सुबह दस बजे से आपके लिए अनअकैडमी पे फ्री सीरीज लेके आ रहा हूं साइंस की, ठीक है। अगर रेलवे की तैयारी कर रहे हो तो, तो उसके लिए बच्चे आप कल सुबह अनअकैडमी पे दस बजे ही क्लास ले सकते हो, मेरा प्रोफाइल फॉलो कर लेना, काम आएगा, ठीक है, ठीक है। Dash are chlorophyll bearing simple thalloid autotrophic, यानी कि अपना खाना खुद बनाते हैं, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म, ठीक है। ये सब किसकी डेफिनेशन दी जा रही है बच्चे, ये एल्गे शैवाल जो होते हैं इनकी डेफिनेशन दी जा रही है, शैवाल की डेफिनेशन दी जा रही है। और शैवाल तीन तरीके के हैं, ठीक है। पहला है रोडोफाइक, ठीक है, पहला रोडोफाइक, दूसरा है, ठीक है, क्लोरोफाइक, ठीक है, green colour, rhodophyceae red colour, ठीक है, और एक फैकोफाइक जो है जो क्या है ब्राउन कलर का होता है, ठीक है। दिमाग में तीन तरह के शैवाल होते हैं और ये एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, क्लोरोफिल होता है इनमें, ठीक है, ऑटोट्रॉपिक होते हैं। पूरे मतलब डिटेल में एल्गे की डेफिनेशन दे रखी है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, bones are pneumatic in which of the following, जल्दी से बताएगा, ठीक है, पता है bones are pneumatic in which of the following, कौन से इसमें से एनिमल किंगडम है, ठीक है, फिश, एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड, जिसमें पिनियो प्न्यूमेटिक बोन्स होती है। कमेंट करें क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस का आंसर बताओ, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, क्वेश्चन नंबर तैंतीस का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इसका, बर्ड्स, ठीक है, बर्ड्स में प्न्यूमेटिक दिमाग में रखिएगा, बर्ड्स में क्या है, प्न्यूमेटिक बोन्स होती है, ठीक है, बहुत पतली बोन्स जिसे हम कहते हैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, in which of the following group animal bear no teeth, जल्दी से बताइएगा कौन से ग्रुप के एनिमल्स है, मतलब कौन कौन से इसमें से एनिमल्स है जिसके जिसमें दांत नहीं होते, सिंपल सी बात है, जिसमें दांत नहीं होते। क्वेश्चन आसान है बहुत ज्यादा, जल्दी से बताओ, ठीक है, बेसिक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन से इसमें से एनिमल्स है जिसमें दांत ही नहीं होते, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, बड़ा सरल सवाल है यार, पिकॉक, ऑस्ट्रिच और टॉर्टोइस, ठीक है, इन तीनों में क्या है, दांत नहीं होते, ठीक है, एनिमल बियर नो टीथ, ठीक है, बड़ा सरल सवाल है, हम बेसिक तरीके से भी बता सकते थे, ठीक है, कि हमें कॉमनली भी पता होगा इसके बारे में, आप सभी को पता होगा। Which one of the following creature has the maximum number of ribs, जल्दी से बताएगा। एक महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है, एक बहुत अच्छा सवाल है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, इसमें से किसमें जो है सबसे ज्यादा रिब्स हैं, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसमें से किसमें सबसे ज्यादा रिब्स है? जो हमारे शरीर में इधर रिब्स होते हैं ना, ठीक है, हमारा जो लंग ऑर्गन इन सब के पास जो रिब्स हैं, ठीक है, वैसे इसमें सबसे ज्यादा रिब्स किसमें है? कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर 35 का आंसर क्या है। मैं ऐसे 200 प्लस सवाल कराऊंगा जो अगर आप कर लेते हैं तो आपको बहुत फायदा है, ठीक है। ये सिर्फ बायोलॉजी है, अगर आप केमिस्ट्री और फिजिक्स के भी इतने ही क्वेश्चन करना चाहते हैं कल और परसों, तो कल और परसों मैंने सुबह 10 बजे महामैराथन लगाई है, लेकिन अनअकैडमी पे। मेरा प्रोफाइल जो है अमनदीप शर्मा है, सर्च करिए, फॉलो करिए और ठीक है उस प्रोफाइल पे जाके बच्चे जितने बच्चे देख रहे हैं कल सुबह क्लास देख सकते हैं। आंसर क्या? स्नेक इसका आंसर है। बताइए, what is the World Health Organization criteria for leprosy elimination? मान लीजिए हमारे देश में कह दिया गया कि भैया लेप्रोसी खत्म है हमारे देश में, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऐसा क्या देखा होगा जिस कंडीशन में उन्होंने कहा होगा कि भैया leprosy is eliminated from India? जल्दी से बताइए क्या कंडीशन है लेप्रोसी एलिमिनेशन की, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कंडीशन क्या है बच्चे? एक केस होना चाहिए दस हजार इंडिविजुअल में, ठीक है, पर टेन थाउजेंड पर्सन सिर्फ एक ही केस अगर बचा है तो उसे हम कहते हैं कि भैया हाँ एलिमिनेशन हो गया, ठीक है, जैसे पोलियो का एलिमिनेशन हो चुका है भारतवर्ष से, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, Osteocyte found in which of the following. अभी हो गया शायद ये क्वेश्चन हड्डी में होता है, छोड़ेंगे इस क्वेश्चन को, बताइए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, दोबारा कहूंगा मुश्किल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। पीडीएफ मिलेगी कल सुबह आपको, पीडीएफ मिल जाएगी अनअकैडमी की, जो सुबह दस बजे वाली क्लास लगाने वाला हूं ना, उसमें आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और साइंस की ही सीरीज करेंगे कंटिन्यूअसली, साइंस की सीरीज करेंगे, फिजिक्स से स्टार्ट करेंगे फिर केमिस्ट्री से करेंगे, ठीक है। तो आप जुड़ सकते हो अनअकैडमी पे, इसकी पीडीएफ भी ले सकते हो। Stamen fuse with each other, मतलब स्टेमन का फ्यूजन स्टेमन के साथ हुआ है, इवन स्टेमन का फ्यूजन एंथर के साथ हुआ है और पेटल के साथ भी। इतना सारा फ्यूजन जब हो जाएगा तो ये कौन से टाइप के प्लांट्स में होता है, जल्दी से बताएगा। सारा फ्यूजन जो है किस टाइप के प्लांट में होता है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएगा, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, यूब्रोफेकिया जो प्लांट्स होते हैं उनमें होता है, ठीक है, दिमाग रखिए, fusion stamen are fused with each other with anther and with petal, ठीक है। एक मुश्किल क्वेश्चन है, डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ठीक है, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर ये है, ठीक है, यूब्रोफेविक इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, अब दोबारा मुश्किल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए आंसर क्या है, cell membrane contain some biochemical which are responsible for the cell recognition and adhesion. जल्दी से बताएगा, सेल मेम्ब्रेन में कुछ बायोकेमिकल्स होते हैं जो एडिशन मतलब होता है, ठीक है, रिकॉग्निशन और एडिशन के लिए चाहिए होते हैं। They are what, जल्दी से बताएगा कौन से बायोकेमिकल्स है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन से बायोकेमिकल्स हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर बताएगा, सेल मेम्ब्रेन में ऐसे कौन से बायोकेमिकल्स है, ठीक है, जो कि क्या है, जो रिकॉग्निशन और एडिशन के लिए जिम्मेदार होते हैं। आंसर क्या है? ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड्स, ठीक है, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड्स इसका आंसर है, ठीक है। एक और मुश्किल क्वेश्चन, सारे मुश्किल क्वेश्चन करा रहा हूं मैं आपको कि मतलब ऐसा ना हो कि सिर्फ आप एसिड बेस एंड सोल्ट पढ़ के चले जाओ और सिर्फ एसिड एंड बेस और सोल्ट में से एक ही क्वेश्चन आए, ठीक है, तो फिर वो मजाक हो जाएगा बहुत ज्यादा कि आपने आसान आसान चीजें पढ़ ली जो आपको बहुत मनोरंजन लगी, अच्छा भी लगा, फील भी गुड आया कि भैया बहुत बढ़िया आसान है, ठीक है, लेकिन आसान चीजें सारी नहीं ना आएंगे। Syrinx is the voice box of which of the following, बताइए कौन से एनिमल का, ठीक है, कौन से एनिमल का जो वॉइस बॉक्स होता है, ठीक है, जैसे हमारे शरीर, हमारा जो वॉइस बॉक्स होता है आपको पता ही है, ठीक है, वैसे ही, ठीक है, सारिंक्स जो है वॉइस बॉक्स है कौन से एनिमल का, कमेंट करिए। नया क्वेश्चन, मुश्किल क्वेश्चन, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर बताएगा, ठीक है। Syrinx is the voice box of which of the following animal, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएगा, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे, इसका आंसर है पक्षियों का, ठीक है। बर्ड्स में जो वॉइस बॉक्स होता है वो कौन सा होता है, सारिंक्स नाम होता है उसका, ठीक है, दिमाग रखे। अच्छा क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, ठीक है। नए क्वेश्चन जितने भी करा रहा हूं सारे पढ़ लो, रिवीजन हो जाएगी, ठीक है, रिवीजन करा देंगे। अनअकैडमी पे कल से सुबह 10 बजे से क्लास स्टार्ट हो रही है पूरी सीरीज की, फ्री ऑफ कॉस्ट स्टार्ट हो रही है, बस प्रोफाइल फॉलो कर लो, ठीक है, क्लास आपको मिल जाएगी कल सुबह, ठीक है, 10 बजे, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इसको, which of the following vertebrate lack exoskeletons, बताइए कौन सा ऐसे वर्टिब्रेट है जिसमें एक्सोस्केलेटन की कमी होती है, ठीक है। मैं इधर थ्योरी की डिटेल नहीं बता रहा, लेकिन क्वेश्चन जो है सारे नए करा रहा हूं, सारे के सारे क्वेश्चन करो, ठीक है। एक्सोस्केलेटन्स का लैक किस वर्टिब्रेट में होता है, आंसर क्या है बच्चे, ठीक है, कॉन्ड्रियोथाइज में होता है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, क्या है इस क्वेश्चन का answer, which among the following is the common end product of anaerobic respiration, बताइए एनएरोबिक रेस्पिरेशन में, ठीक है, लास्ट में क्या प्रोडक्ट मिलता है, ठीक है। चलिए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताइएगा। एनएरोबिक रेस्पिरेशन जब होती है, ठीक है, उसमें एंड प्रोडक्ट क्या होता है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर 42, ये सरल सवाल आ गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, कॉमन एंड प्रोडक्ट क्या होता है बच्चे, आंसर क्या है, लैक्टिक एसिड, ठीक है। लैक्टिक एसिड होता है जब ऑक्सीजन की कमी होती है ना, तो उस समय हमारे शरीर में लैक्टिक एसिड ही प्रोड्यूस होता है, जिससे हमारे शरीर में दर्द भी होती है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, which are not included in milk teeth in a child of 3 to 4 year, जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा ऐसा दांत है जो कि क्या है, दूध के दांत, जिसे हम कहते हैं ना बच्चों के दूध के दांत होते हैं, तो उसमें कौन सा इसमें से टिथ जो है, दांत जो है वो नहीं होता। क्वेश्चन का आंसर बताएगा, which of the following is not included in milk teeth, ठीक है, दूध के दांत में कौन सा दांत नहीं होता। फोर्टी थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए फोर्टी थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर है बिल्कुल सिंपल सी बात है, मोलर टीथ जो होते हैं ना, जो दाढ़ होती है उसमें से जैसे एग्जांपल अकल की दाढ़ होती है तो बच्चों को थोड़ी होगी, ठीक है। तो आंसर इसका क्या है, मोलर इसका आंसर है। एक सरल सवाल है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन मैं आपको कल भी आपको Unacademy पे कराने वाला हूं, परसों भी कराने वाला हूं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, what does enamel covers, बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। बड़ा आसान क्वेश्चन है, ठीक है। स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट होता है, हार्डेस्ट पार्ट होता है, ये किस चीज को कवर करता है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। एनिमल जो है, ठीक है, ये किस चीज को कवर करता है, दांतों से संबंधित है, ठीक है, दांतों से संबंधित। बड़ा सरल सवाल, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चे, it is the crown of the teeth, ठीक है, दांतों को कवर करता है, it is the crown of the teeth. बड़ा सरल सवाल है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, taxonomy is the science that deal with which of the following. Taxonomy जो है किससे संबंधित है, जल्दी से बताइएगा टैक्सोनॉमी किससे संबंधित है, ठीक है दोस्त। आंसर क्या है, टैक्सोनॉमी किससे, क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण से। जैसे मान लीजिए हम प्लांट और एनिमल्स का क्लासिफिकेशन करते हैं, ठीक है, प्लांट किंगडम एनिमल किंगडम का, तो उसमें टैक्सोनॉमी कंसेप्ट जो साइंस है उसको डी यूज किया जाता है, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा, टैक्सोनॉमी साइंस जो है उसको यूज किया जाता है, ठीक है, क्लासिफिकेशन करने के लिए, वर्गीकरण करने के लिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, total number of vertebrates in human being. मैं आपको 200 प्लस क्वेश्चन करा रहा हूं इस महामैराथन में, ठीक है, ये 200 प्लस क्वेश्चन की महामैराथन है, ठीक है। कंप्लीट बायोलॉजी के क्वेश्चन जितने भी हो सकते हैं मेरी तरफ से वो आज हो जाएंगे। कंप्लीट फिजिक्स के क्वेश्चन मैं कल आपको Unacademy की फ्री क्लास इसी टाइम पे कराऊंगा, सुबह 10 बजे। आप जुड़ जाइए, मेरा प्रोफाइल फॉलो कर लीजिए, ठीक है। आपको क्या सर्च करना है Unacademy पे, अमनदीप शर्मा, क्या अमनदीप शर्मा सर्च करिए अगर आप ऐसे ही फिजिक्स की क्लास कल सुबह 10 बजे लेना चाहते हैं और परसों केमिस्ट्री की क्लास लेना चाहते हैं, अमनदीप शर्मा सर्च करिएगा, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, आंसर इसका 33 इसका आंसर है, ठीक है। कल सुबह फिजिक्स की क्लास होगी, प्रोफाइल Unacademy का Amandeep Sharma, free of cost है, सेम ऐसे ही कंटेंट होगा पूरा का पूरा, ठीक है। 33 इसका आंसर है। In human body longest bone, ठीक है, अभी हो गया, ठीक है, मैंने आपको थाई बोन्स बताया था फेमूर के नाम से, ठीक है, बस वो ऑप्शन में फेमूर नहीं लिखा हुआ, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, which of these joint is a hinge joint. बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इसमें से कौन सा हिंज जॉइंट है, जल्दी से बताएगा, ठीक है, कौन सा जोड़ जो है जिसे हम हिंज जॉइंट कहते हैं। हिंज का मतलब होता है जैसे अगर ये पॉइंट है ना, इधर से मूवमेंट होती रहे, ठीक है, एक पॉइंट होल्ड पे रहे और दूसरा पॉइंट मूवमेंट करता रहे, उसे हम कहते हैं हिंज। जैसे गेट होता है ना, हिंज से लगा होता है, हिंज जॉइंट कहते हैं गेट को, ठीक है। जो हमारे घर के दरवाजे होते हैं ना, वो हिंज जॉइंट्स होते हैं। अब वो क्या है बच्चे, एल्बो है, मैंने एग्जांपल ही दे दिया, elbow is a hinge joint, ठीक है। बड़ा सरल सवाल है, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। मैं आपको वो नए क्वेश्चन, मैं आपको एसिड बेस सोल्ट ये सब चीजों में नहीं लेके जा रहा हूं because वो केमिस्ट्री का पार्ट है और पहली बात बहुत आसान है। अपन लोग बायोलॉजी पे फोकस करते हैं और इतने क्वेश्चन करते हैं जो नए नए क्वेश्चन है, सारे नए नए क्वेश्चन उठाएंगे, 200 क्वेश्चन करने वाले अभी हम, ठीक है। स्पंज का मतलब क्या होता है, जल्दी से बताइए, 49 क्वेश्चन का आंसर क्या है, स्पंज का क्या मतलब है, कमेंट करिएगा। 49 क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। स्पंज क्या होता है यार? एक एनिमल होता है। स्पंज क्या है? एक एनिमल होता है। क्वेश्चन नंबर 49 का आंसर क्या है? स्पंज एक एनिमल होता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, देखो अब ये क्वेश्चन बड़ा आसान है, हार्ट सिस्टम का क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन पढ़ोगे, फिर सोचोगे, फिर आंसर दोगे, ठीक है। बहुत मुश्किल क्वेश्चन है भाई, सिंपल सी बात है, ठीक है, बहुत मुश्किल क्वेश्चन है, सिंपल सी बात है। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए हमारे हार्ट में चार चैम्बर होते हैं, ठीक है, चार चैम्बर होते हैं, ठीक है। Which among the following in the heart is responsible for contraction that send the blood through the circulation, जल्दी से बताएगा, ठीक है। चार चैम्बर में से कौन सा है जो सर्कुलेशन के लिए हेल्प करता है, ठीक है, that send the blood through the circulation, बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। कॉन्ट्रैक्शन का पार्ट जो है किससे होगा, कमेंट करिएगा। आंसर क्या बच्चे, किससे? बोथ वेंट्रिकल से, दोनों के दोनों वेंट्रिकल जो है ना, राइट और लेफ्ट, ठीक है, राइट और लेफ्ट दोनों कॉन्ट्रैक्शन का काम करेंगे, ठीक है। रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन दो वर्क होते हैं, ठीक है, दिमाग में रखिएगा, ठीक है। रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन दो वर्क होते हैं, तो वेंट्रिकल्स जो होती है ना, चाहे वो लेफ्ट हो चाहे वो राइट हो, दोनों कॉन्ट्रैक्शन का काम करती है, दोनों कॉन्ट्रैक्शन का काम करती है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर। जो भी बच्चा कह रहा है कि कल सर 10 बजे अगर हमें फिजिक्स पढ़नी है इतने ही क्वेश्चन, तो कैसे अनअकैडमी में आपसे जुड़े? तो बच्चे अनअकैडमी ऐप ओपन करके अमनदीप शर्मा, क्या अमनदीप शर्मा सर्च करिएगा, मेरा प्रोफाइल है, ठीक है, 12 या 13 हजार के करीब फॉलोवर्स होंगे मेरे, ठीक है। I am right now twenty six educator in defence category, तो आप सर्च करके फॉलो कर लो कल सुबह 10 बजे वाली क्लास के लिए, ठीक है। कल सुबह दोबारा अनअकैडमी में फ्री क्लास होगी। In which of the following hardest substance, बड़ा आसान है, मैंने अभी बताया एनिमल को क्राउन ऑफ टिथ कहा जाता है, और ये क्या है, ठीक है, हार्डेस्ट सब्सटेंस है पूरे बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। Agronomy is the practice of raising what, जल्दी से बताएगा। Agronomy is the practice of raising what, answer क्या है इस क्वेश्चन का? बड़ा सरल सवाल, क्रॉप, ठीक है, फसलीय पौधे उगाने के लिए, ठीक है, क्रॉप प्लांट्स के लिए जो, ठीक है, हम करते हैं, फसल उगाते हैं, वो क्या है, एग्रोनॉमी कहते हैं, ठीक है। बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नया क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। फिफ्टी थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा। Odontology is the branch of science, ठीक है, that study which of the following. Odontology क्या स्टडी करने के लिए यूज की जाती है? ब्रांच ऑफ साइंस है जो कि क्या स्टडी करने के लिए यूज की जाती है, ओडोंटोलॉजी किसके लिए? कमेंट करें क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का, दिमाग को रखिए टिथ, ठीक है, टिथ की स्टडी के लिए ओडोंटोलॉजी पढ़ा जाता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताइए फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा।
Which among the following organ open in small intestine through pyrolysis? मैं आपको बताऊं, स्टमक जो है ना, स्टमक, स्टमक का आउटपुट जो होता है, जो उससे सब कुछ बाहर निकलता है, वो पायलोसिस से निकलता है, ठीक है। और इसके बाद पायलोसिस जो है स्मॉल इंटेस्टाइन से कनेक्ट होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन से कनेक्ट होता है। तो एसपीएस याद रखो, क्या है? एसपीएस याद रखो। और आंसर क्या होगा बच्चे, ठीक है। अब इसमें पूछा गया है open in small intestine through pyrolysis, तो बच गया क्या? स्टमक बच गया, ठीक है, स्टमक बच गया तो स्टमक इसका आंसर है, ठीक है, स्टमक इसका आंसर है। बड़ा बेसिक क्वेश्चन था, स्टमक इसका आंसर है। लेकिन अगर आपको एसपीएस का कंसेप्ट पता हो, अगर आपको एसपीएस का कंसेप्ट पता हो, ऐसे ही बहुत सारी चीजें हम साइंस की पढ़ सकते हैं सुबह सुबह, ठीक है। चलिए 10 बजे डेली अनअकैडमी में फ्री क्लास करा रहा हूं साइंस की, आपको बहुत बेनिफिट होगा। इतने क्वेश्चन मैं डेली कराता हूं, ठीक है। मैंने बस आज सुबह क्लास रख दी है यूट्यूब पे, मेरी क्लासेस अनअकैडमी पे ही होती है। Which of the following structure present in, ठीक है, mammalian skin directly help in the keeping the body warm. बताइए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। मैमल्स की जो स्किन होती है उसमें ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से उनकी बॉडी जो है वार्म रहती है, गर्म रहती है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। मैमल्स की स्किन में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से उनकी बॉडी जो है हमेशा वार्म रहती है, गर्म रहती है? क्या इस क्वेश्चन का आंसर? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर क्या है? स्वेट ग्लैंड, ठीक है, दिमाग पर रखिए स्वेट ग्लैंड इसका आंसर। पसीने की जो ग्रंथि होती है, इस वजह से हमारी जो स्किन होती है वो हमेशा क्या रहती है, वार्म रहती है, ठीक है। स्वेट ऑब्वियसली क्या है, गर्मी होती है उसी से, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, Pulses belong to which of the following family? Leguminous family से बिलोंग करता है पल्सेस, ठीक है, बड़ा आसान क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन देखिए, what do you call the study of fungi? ठीक है, कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है बच्चे जल्दी से बताएं, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आता है ये क्वेश्चन, बताइए कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है, ठीक है। The study of fungi is called, देखिए कवक विज्ञान माइकोलॉजी है, बड़ा सरल सवाल हुआ। एक और क्वेश्चन, 200 क्वेश्चन टारगेट करने वाले हैं, ठीक है। डेली 9:30 बजे रेलवे लाइव टेस्ट भी होता है। एक्चुअली मैं wifistudy स्टूडियोज पे ही पढ़ाता हूँ, रात को ही पढ़ाता हूँ, ठीक है। यूट्यूब पे मैं रात को पढ़ाता हूँ, आप 9:30 बजे सर्च करेंगे, ठीक है, जीके विद अमन सर, आपको मेरी क्लासेस मिल जाएगी। आज मैं रात को 8 बजे मैराथन भी कराने वाला हूं, ठीक है। रात को 8 बजे मैं ज्योग्राफी के 200 प्लस क्वेश्चन कराऊंगा। रात को 8 बजे मैं ज्योग्राफी के 200 प्लस क्वेश्चन कराने वाला हूं, याद रखिएगा। आज रात को 8 बजे GK with Aman sir search करिएगा अगर आपको 200 प्लस क्वेश्चन ज्योग्राफी के कर रहे हैं, ठीक है। Sweat gland in mammal are primarily concern with which of the following, अभी देखा, ठीक है, स्वेट ग्लैंड जो है मैमल्स में वो किसके लिए होती है, आंसर क्या बच्चे, किसके लिए, ठीक है, थर्मोरेगुलेशन। अभी बताया हमारा शरीर जो है गर्म किसकी वजह से रहता है, स्वेट ग्लैंड की वजह से रहता है, ठीक है। और थर्मोरेगुलेशन गर्म होने से संबंधित है, थर्मोरेगुलेशन हमारे तापमान से संबंधित है, ठीक है। तो आंसर इसका क्या है, थर्मोरेगुलेशन रिलेटेड है, क्वेश्चन रिलेटेड है। हाँ जी, जिंजर के एडिबल पार्ट को क्या कहा जाता है, अदरक का जो खाने लायक हिस्सा होता है उसे क्या कहा जाता है, कमेंट करेगा। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चे, आंसर है इसका मॉडिफाइड स्टेम।
ठीक है, मॉडिफाइड स्टेम इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। ठीक है, बड़ा आसान क्वेश्चन है। Limbs of bones of children, बच्चों की जो लिम्ब बोन होती है, ठीक है, बिकम बेंड, मुड़ जाती है if there is deficiency of which vitamin. बताइए कौन से विटामिन की कमी की वजह से, ठीक है, कौन से विटामिन की कमी की वजह से जो है बच्चों की जो लिम्ब बोन है वो मुड़ जाती है, ठीक है, कमजोर होती है, मैं ये कह सकता हूं, ठीक है, कमजोर हो जाती है। तो भैया वो किसकी वजह से, विटामिन डी की कमी की वजह से। और दूध पीना चाहिए बच्चों को, कहते हैं ना milk consumption is very much required for childrens, तो वो इसी वजह से विटामिन डी की कमी हो जाती है अदरवाइज। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिए, सोडियम पंप का कंसेप्ट किसमें होता है? अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, सोडियम पंप का कंसेप्ट किसमें होता है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे मैं ये क्वेश्चन करा रहा हूं ना, वैसे क्वेश्चन आपको कल सुबह अनअकैडमी पे 10 बजे मिलने वाले हैं, तो प्रोफाइल जरूर फॉलो कर लेना, अमनदीप शर्मा, ठीक है, जितने बच्चे देख रहे हैं, ठीक है। आंसर क्या बच्चे, नर्व इंपल्स इसका आंसर है, ठीक है, नर्व इंपल्स इसका आंसर। मैं आपको बताऊं न्यूरॉन के कंसेप्ट में, न्यूरॉन के कंसेप्ट में आपको क्या है बच्चे, सोडियम पंप मिलता है, एन सोडियम के पंप इसे कहते हैं, ठीक है, दिमाग रखेगा, जो कि न्यूरॉन में, ठीक है, हमारे न्यूरो सिस्टम में होता है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। अब ये क्वेश्चन सोल्व हो सकता है अगर आपने मेरा इसी क्लास का पहला क्वेश्चन देखा हो, ठीक है। पहली बात तो sterility in male and female की बात कर रहा है, तो मैं विटामिन ई लगा सकता हूं, एंटी स्टेरिलिटी वाला क्वेश्चन स्टार्टिंग में ही हुआ था, ठीक है। दूसरा आप ईएमटी वर्ड भी याद कर सकते हो, ईएमटी, ठीक है, ईएमटी विद्युत चुंबकीय तरंग, ई एम और उसके बाद T, tocopherol. Deficiency of tocopherol lead to sterility in male and female, ठीक है। टोकोफेरोल का दूसरा नाम क्या है, विटामिन ई इसका नाम है, ठीक है। दो तरीके हैं जिस क्वेश्चन को सोल्व करने के, ठीक है, दिमाग पर रखें, या तो एंटी स्टेरिलिटी वाला याद है तब विटामिन ई लग जाएगा, या तो ईएमटी याद कर लो तब भी आपका आंसर आ जाएगा विटामिन ई, ठीक है। दो तरीके से आप इसको याद कर सकते हो। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए बच्चे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। मैं क्वेश्चन सारे कराऊंगा, ठीक है, जितने बच्चे देख रहे हैं जुड़े रहो, और जो बच्चा इधर जुड़ा है Unacademy का प्रोफाइल अमनदीप शर्मा सर्च कर लेना। डिफेंस कैटेगरी से मैं क्वेश्चन लेके आता हूं, लेकिन मैं आपके लिए ऐसे ही क्वेश्चन लेके आता हूं जो रेलवे एसएससी में भी आते हैं, ठीक है। तो हम कल सुबह 10 बजे फिजिक्स की महामैराथन करने वाले हैं Unacademy पे, फ्री ऑफ कॉस्ट, सुबह 10 बजे इसी टाइमिंग पे, ठीक है। 200 प्लस क्वेश्चन जरूर जुड़िएगा, प्रोफाइल अमनदीप शर्मा के नाम से सर्च करिए, ठीक है। पूछा गया ब्रायोफाइट में कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, क्वेश्चन नंबर 63 का आंसर बताएगा, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, ब्रायोफाइट से संबंधित कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, क्वेश्चन का आंसर बताइए। 63 क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, ठीक है, क्या है कि भैया फ्लावर्स आर प्रेजेंट, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, क्रिप्टोगाम्स होते हैं, फ्लावर्स आर एब्सेंट, ठीक है, बाकी सभी स्टेटमेंट सही है। Dominant phase is gametophyte, main plant body is haploid, spores are homosporous, फ्लावर्स आर प्रेजेंट ये गलत है, फ्लावर्स आर हमेशा एब्सेंट, ठीक है, दिमाग पर रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, how many feets have crab, बताइए क्रैब के कितने, केकड़ा जो होता है उसमें कितने फीट होते हैं, सरल सवाल है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। क्रैब में कितने फीट होते हैं? अभी 10 बजे क्लास स्टार्ट हो जाती है सुबह 8। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, कार्टिलेज, बड़ा आसान क्वेश्चन है, हमारे शरीर में कार्टिलेज किसमें पाता है, बताइए किसमें पाया जाता है, जल्दी से कमेंट करिएगा, हमारे शरीर में कार्टिलेज किसमें पाया जाता है, क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, ठीक है। डियर क्लास होती है सुबह 10 बजे स्टार्ट, ठीक है, आज यूट्यूब पे हुई है, अदरवाइज फ्री क्लास ये अनअकैडमी पे होती है सुबह 10 बजे। आंसर क्या है बच्चे, कार्टिलेज नोज में होता है। Who among the following prove that bacteria don't originate by spontaneous generation, बताइएगा किसने प्रूव किया कि बैक्टीरिया स्पॉन्टेनियस जनरेशन से नहीं प्रोड्यूस होता, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। किसने यह प्रूव किया था कि बैक्टीरिया स्पॉन्टेनियस जनरेशन से नहीं प्रोड्यूस होता? क्वेश्चन नंबर 66 का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर है इसका पेस्चर, इसका आंसर है, ठीक है, दिमाग पर रखिए पेस्चर इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, क्या है इस क्वेश्चन का answer, connective tissue that connect the muscles to the bone. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए दो तरीके के कनेक्शन होते हैं, या तो मसल मसल से कनेक्ट करेगा या तो मसल बोन से कनेक्ट करेगा। अब मसल को बोन से कनेक्ट करने के लिए कौन सी कनेक्टिव टिश्यू है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताएगा। मसल्स को बोन से कनेक्ट करने के लिए कौन सी कनेक्टिव टिश्यू है, आंसर क्या है बच्चे इसका, टेंडम होता है, ठीक है, दिमाग रखिएगा टेंडम होता है, ठीक है। और मसल का मसल से लिगामेंट होता है, ठीक है, दिमाग रखिएगा मसल टू बोन जो है, ठीक है, एमबीटी याद रखो, क्या याद रखो, एमबीटी, ठीक है, एमबीटी याद रखो, सरल है क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं कर रहे, with which of the following disease project Kavach is related, project Kavach किससे संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन, नया क्वेश्चन, मैं आपको स्कीम्स भी सारी कवर करा दे रहा हूं, ठीक है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। प्रोजेक्ट कवच जो है किससे संबंधित है, क्वेश्चन का आंसर बताएगा, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर 69 का आंसर है बच्चे एड्स से संबंधित है, ठीक है, एचआईवी एड्स से संबंधित है। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। Tapeworm lives as a parasite in which of the following, जल्दी से बताएगा, ठीक है, आंसर क्या है, टैपवर्म जो है किसमें होता है, ठीक है, टेनिया सोलियम जिसे हम कहते हैं, एक बहुत इजी सा उदाहरण है, ये किसमें होता है, ठीक है, इंटेस्टाइन में, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा, इंटेस्टाइन ऑफ मैन और वुमेन, ठीक है, इंसान की आंत जो होती है इसमें हो जाता है, जिसे कहते हैं ना पेट में कीड़े हैं, ठीक है, कहते हैं ना पेट में कीड़े हैं, वो एग्जैक्टली क्या होता है, इंटेस्टाइन, ठीक है, क्योंकि इंटेस्टाइन में भी हमारा फूड सिस्टम होता है ना, वो बहुत सारी चीजें डाइजेस्ट खुद ही कर लेता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं कर रहे, Which among the following is correct definition of bacteriophage? अच्छा क्वेश्चन, ठीक है, मैं आपके लिए ए लेवल क्वेश्चन लेके आ रहा हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसमें से कौन सा करेक्ट डेफिनेशन है बैक्टीरियोफेज का? जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा बैक्टीरियोफेज का करेक्ट डेफिनेशन है। क्वेश्चन नंबर 72 का आंसर बताइएगा बच्चे, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बैक्टीरियोफेज का करेक्ट डेफिनेशन कौन सा है, ठीक, कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए आंसर क्या है बच्चे, बैक्टीरियोफेज का करेक्ट डेफिनेशन क्या है? बड़ा आसान question, virus that destroy bacteria, ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करता है उसे हम बैक्टीरियोफेज कहते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का answer important question, name the tiny pores present on the surface of leaf in plant. जल्दी से बताइए कौन से टिनी पोर्स हैं जो, ठीक है, लीफ के सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं। बड़ा सरल सवाल, वो क्या है, स्टोमेटा है, ठीक है, गार्ड सेल स्टोमेटा, ये आपने क्वेश्चन सुना होगा, ये बड़ा सरल सवाल है, आता है लेकिन ये क्वेश्चन, ठीक है, बताइए। अब ये भी मुश्किल लग रहा है, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, ठीक है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, क्वेश्चन है कि बच्चे जो हमारे हार्ट के चार चैम्बर होते हैं, लेफ्ट राइट, ठीक है, वेंट्रल और ऑरिकल, इसमें से चार चैम्बर में से पेस मेकर जिसे हम सेनोड कहते हैं वो किसमें होता है, जल्दी से बताएगा, ठीक है। जो चार चैम्बर है उसमें पेस मेकर जो कि सेनोड है, जिसे लब डब की साउंड आती है हमारे हार्ट में से, वो किसमें पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 74 का आंसर बताइए, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन नंबर 74 का आंसर बताइए, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? राइट ऑरिकल इसका आंसर है। देखिए हमारे शरीर में जो हार्ट के चार चैम्बर उसमें से राइट ऑरिकल में, राइट ऑरिकल में पेसमेकर पाया जाता है, सेनोड पाया जाता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, राइट ऑरिकल में क्वेश्चन आपका आ सकता है। जल्दी से ये क्वेश्चन नहीं करना है, जल्दी से बताएगा, बताइए एवरेज लाइफ क्या है आरबीसी की, रेड ब्लड कॉर्पसल्स की एवरेज लाइफ क्या है, कमेंट करिएगा। 76 क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा। और जो भी बच्चा ऐसे ही 200 क्वेश्चन कल भी पढ़ना चाहता है फिजिक्स के और परसों केमिस्ट्री के, तो यार क्लास में जुड़ जाना। हमारी क्लास कितने बजे होने वाली है? सुबह 10 बजे होने वाली है अनअकैडमी पे। अनअकैडमी पे मेरा प्रोफाइल है अमनदीप शर्मा, ठीक है, अमनदीप शर्मा सर्च करिएगा सारे के सारे अनअकैडमी पे, प्रोफाइल फॉलो करिएगा, ठीक है, अमनदीप शर्मा सर्च करके प्रोफाइल फॉलो करिएगा और ये रेफर कोड लगाइएगा अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं, लाइव अमन रेफर कोड अगर पहली बार जुड़ रहे हैं। मैं कल आपके लिए क्लास लेके आने वाला हूं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आरबीसी की लाइफ क्या है, 100 से 120 दिन। Our bones and teeth are generally made up of which of the following, ठीक है, हमारे शरीर की जो हड्डियां होती हैं, जो दांत होते हैं, वो जनरली किसके बनते हैं? बड़ा आसान क्वेश्चन है, ठीक है, ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट के बनते हैं। किसके? ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट के बनते हैं, ठीक है, दिमाग को रखिएगा, ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट के बनते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, in which of the following muscular organism do have exoskeleton? Donut, ये हो गया क्वेश्चन, अभी हुआ था ना, छोड़ेंगे, बताइए इस क्वेश्चन का answer. Which of the following is not true about pteridophyte? अभी हमने एक क्वेश्चन बैरोफाइट्स का किया था, ऐसे पेट्रीडोफाइट के ऊपर कौन सी स्टेटमेंट गलत दे रखी है। अब दोबारा सोचना, बड़ा आसान क्वेश्चन है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? पेट्रीडियोफाइट्स के ऊपर कौन सी स्टेटमेंट गलत दे रखी है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, जल्दी से कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा, ठीक है। पेट्रीडोफाइट के ऊपर कौन सी स्टेटमेंट गलत दे रखी है, जल्दी से बताएगा, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर है सीड्स आर प्रेजेंट, ठीक है, ये गलत है। जैसे पहले वाले में फ्लावर्स आर प्रेजेंट गलत, प्रेजेंट लिखा था वो गलत था, that are absent, ऐसे seeds are absent in pteridophyte, याद रखिएगा पेट्रीडोफाइट्स में सीड्स नहीं होते, बीज नहीं होते, ठीक है, दिमाग को रखिएगा, पेट्रीडियोफाइट्स में बीज नहीं होते। बाकी सारे क्वेश्चन का आसान सही स्टेटमेंट दे रखा है, ठीक है, पेट्रीडोफाइट में बीज नहीं होते। एक और क्वेश्चन देखिए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। Which of the following is responsible for the water balance in the human body? हमारे शरीर में पानी का बैलेंस जो होता है वो किसकी वजह से होता है, कमेंट करिए किसकी वजह से, क्वेश्चन नंबर 80 का आंसर बताएगा, ठीक है, हमारे शरीर में पानी का बैलेंस किसकी वजह से होता है, ठीक है, आंसर क्या है बच्चे, किडनी की वजह से, ठीक है, किडनी की वजह से किडनी कंट्रोल करता है, उससे हमारा यूरिन, नेफ्रॉन सब कुछ चलता है, ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, ये इसका आंसर है। चलिए देखिए, आपने बीटी कॉटन के बारे में सुना होगा, सवाल पूछा गया बीटी कॉटन जो है जेनेटिकली बनाया गया है, ठीक है, इंजीनियर किया गया है, ये किससे संबंधित है, बीटी कॉटन किससे संबंधित है, जल्दी से बताएं, ठीक है। और सारे के सारे अनअकैडमी प्रोफाइल फॉलो कर लो, आपकी कल सुबह 10 बजे क्लास होने वाली है, ठीक है, कल सुबह 10 बजे क्लास होने वाली, फ्री ऑफ कॉस्ट 200 क्वेश्चन फिजिक्स के, जैसे इधर बायोलॉजी के हो रहे हैं। आंसर क्या बच्चे, बैक्टीरिया से संबंधित है, ठीक है। ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो है किस डिसीज से संबंधित है, बताइएगा, कौन सी बीमारी है जिससे संबंधित है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस, जल्दी से बताइए, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो है किस डिसीज से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 82 का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस किस डिसीज से संबंधित है, आंसर क्या बच्चे इस क्वेश्चन का, ठीक है, सर्वाइकल कैंसर से संबंधित है, सर्वाइकल कैंसर से संबंधित है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस, ठीक है, सर्वाइकल कैंसर से संबंधित है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। आज रात को 8 बजे, जैसे हम इधर फिजिक्स बायोलॉजी कर रहे हैं ना, वैसे ही हम रात को 8 बजे ज्योग्राफी की महामैराथन करने वाले हैं, ठीक है। रात को 8 बजे आप यूट्यूब पे सर्च करेगा जीके विद अमन सर। मैं ज्योग्राफी के 300 प्लस क्वेश्चन रात को 8 बजे आज कराने वाला हूं। आज दो मैराथन है, अभी बायोलॉजी और रात को ज्योग्राफी के 300 plus question wifistudy studio जहां पे मैं पढ़ाता हूं एग्जैक्टली, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का? Which word is common in botanical name of Ashoka, tamarind and koel? ठीक है, अशोका से संबंधित इंडिका वर्ड सुना होगा आपने, ठीक है। तो आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का? आंसर इंडिका है। हाँ जी, फादर ऑफ बायोलॉजी किसे कहा जाता है? जल्दी से बताइएगा। बायोलॉजी पढ़ रहे हैं तो अब ये भी जान ही लेते हैं, पता ही होगा सभी को, ठीक है। बायोलॉजी के जनक किसे कहा जाता है बच्चे? बड़ा आसान क्वेश्चन है, आंसर क्या है इसका? ठीक है, अरस्तु को, ठीक है, अरस्तु को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, अरस्तु से संबंधित और भी चीजें। अलेक्जेंडर के गुरु थे, ठीक है, अरस्तु। बच्चे जो भी बच्चा देखिए, एक तो आप, मैं सुबह 10 बजे लेके आ रहा हूं, बाकी बच्चे मैं आपके लिए एक फ्री थ्योरी क्रैश कोर्स लेके आ रहा हूं जिसकी आज क्लास शाम को 6:45 पे होगी, ठीक है। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं मेरे अनअकैडमी के प्रोफाइल पे जुड़ जाओ। मैं आपको अनअकैडमी पे फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारा कंटेंट डिलीवर करता हूं। आपको फ्री लाइफ फ्री क्लास में 6:45 पे जुड़ना, आज शाम को ये क्लास होने वाली है, ठीक है। मेरा अनअकैडमी का प्रोफाइल है अमनदीप शर्मा, अनअकैडमी में जाके सर्च करो अमनदीप शर्मा, ठीक है। 6:45 पे आज क्लास होगी थ्योरी की, पॉलिटी सीजन सेशन चल रहा है, ठीक है। जुड़ सकते हैं आप, इस प्रोफाइल को फॉलो कर लेना, 12,000 के करीब फॉलोवर्स होंगे इसमें, ठीक है। बताइए, saffron is obtained from which among the following part of the plant? क्या है सैफरन जो है, केसर जो होता है प्लांट के कौन से भाग में से मिलता है, ठीक है। पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है, अनअकैडमी के फ्री क्लासेस में मिल जाएगी आपको पीडीएफ इसकी भी। सिग्मा इसका आंसर है। सैफरन जो है प्लांट के स्टिग्मा पार्ट में से मिलता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। देखिए अभी एक क्वेश्चन हुआ था, वो आसान स्टेटमेंट थी, बस उसका मुश्किल स्टेटमेंट दे दिया। मोमेंट कैप्सूल जो है, ठीक है, कौन सी प्रणाली से संबंधित है? सिंपल कह रहा है कि भैया बोमन कैप्सूल जो न्यूरॉन में होता है वो कौन सी प्रणाली से, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? बोमन कैप्सूल जो न्यूरॉन में होता है, सॉरी नेफ्रॉन में होता है, वो कौन सी प्रणाली से, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, ये नेफ्रॉन में होता है, नेफ्रॉन में होता है, नेफ्रॉन में किडनी में, ठीक है, और किडनी किसका हिस्सा? एक्सक्रीटरी सिस्टम का हिस्सा, ठीक है। तो आंसर क्या है इसका? एक्सक्रीटरी सिस्टम इसका आंसर है। नेफ्रॉन, किडनी, किडनी, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम। बड़ा सरल सवाल। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है। देखिए बोन्स और जो दांत होते हैं वो बहुत ज्यादा रिजिड होते हैं और स्ट्रेंथ होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं। सवाल पूछा कि किसकी वजह से, ठीक है, किसकी वजह से bones and teeth are very strong, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा।
ठीक है, तो आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का? कैल्शियम की वजह से। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, Ophiology is the study of which of the following animal. ठीक है, ophiology is the study of which of the following animal, कौन से जानवर के बारे में पढ़ते हैं उसमें हम? ठीक है, सांप के बारे में। एक और क्वेश्चन देखिए, study of tail found in shark is, ठीक है, चलिए शार्क की पाई जाने वाली पूंछ जो है किसका प्रकार है? ठीक है, हेट्रोकैरिसल का प्रकार है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो करते हैं। Which of the following have the maximum number of ribs, जल्दी से बताएगा। अभी हुआ था क्वेश्चन है स्नेक, इसका आंसर है। बोन ओसिफिकेशन, ठीक है, test is conducted to ascertain human, ये नहीं कर रहे क्वेश्चन, स्किप मारेंगे, बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएगा। ठीक है, ऐसे ही ज्योग्राफी की मैराथन रात को होगी, मैं दोबारा बता देता हूं, रात को आठ बजे 300 प्लस क्वेश्चन ज्योग्राफी के होंगे। ठीक है, तो वो जरूर करिएगा सारे के सारे। ठीक है, जितने बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, ज्योग्राफी के क्वेश्चन होंगे 300 प्लस क्वेश्चन। ठीक है, कह रहा पोटैटो, अभी हम इसमें ना सौ ही क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, और जितने बच्चे देख रहे हैं जल्दी से जुड़ जाना, मेरा Unacademy का प्रोफाइल अमनदीप शर्मा सर्च करके फॉलो कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए अभी 6:45 पे क्लास लेके आ रहा हूं और कल सुबह 10 बजे Unacademy पे आपके लिए क्लास होगी। ठीक है, potato, tomato, brinjal are different species, ठीक है, but belong to same genus. पूछा गया क्या, कौन से जेनस है, ऐसा क्या इसका आंसर? सोलेनम इसका आंसर है। ठीक है, सोलेनम इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। ठीक है, water flows of the wing of the bird and insect due to the presence of which of the following. ठीक है, देखिए अगर मैं बर्ड्स की विंग्स की बात करूं, इंसेक्ट की विंग्स की बात करूं, तो उसमें से पानी फ्लो कर जाता है। पूछा गया किसकी वजह से, किसकी वजह से पानी फ्लो कर जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नाइनटी थर्ड क्वेश्चन का आंसर बताएगा, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएगा। ठीक है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? ठीक है, आंसर है इसका बच्चे वैक्स की वजह से। ठीक है, वैक्स की वजह से, ठीक है, पानी जो है फ्लो कर जाता है, क्योंकि जो विंग्स की, जो बर्ड्स की विंग्स होती है ना उसमें वैक्स होता है, मोम होता है। Which of the following is an excretory organ of cockroach, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। नाइनटी फोर्थ क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, नाइनटी फोर्थ क्वेश्चन का आंसर बताइए, एक्सक्रीटरी ऑर्गन कौन सी होती है कॉकरोच की, कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर क्या है बच्चे इसका, दिमाग को रखिएगा, ठीक है, ट्यूबल्स, ठीक है, मेलपेगियन ट्यूबल्स। चलिए, in which part of human body pleura is found, जल्दी से प्लूरा जो है कौन से पार्ट में पाया जाता है, ठीक है, ह्यूमन बॉडी के कौन से पार्ट में प्लूरा पाया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। चलिए, तो आंसर क्या है, पांच क्वेश्चन और कर लो, Unacademy का प्रोफाइल फॉलो कर लो, क्योंकि मैं एग्जैक्टली Unacademy पे ही सुबह दस बजे क्लास लेता हूं और फ्री ऑफ कॉस्ट साइंस की सीरीज चल रही है वहां पे, ऐसे ही क्वेश्चन हो रहे हैं Unacademy की सीरीज में, ठीक है, तो आप डेली पढ़ सकते हो। मैं बस एक ही दिन इस तरह क्लास लेके आया हूं सुबह, ठीक है, अदरवाइज सुबह Unacademy की क्लासेस होती हैं, तो वो साइंस की सीरीज है, इसके लिए मैं आपके लिए ये क्लास है कि आपको पता चल जाए कि हाँ भाई सुबह दस बजे Unacademy क्लास होती है, ठीक है। कर लो पांच क्वेश्चन, उसके बाद सेशन को एंड करते हैं। Unacademy प्रोफाइल फॉलो करो, उसमें क्लासेस को नोटिफाई करो सारे के सारे। आंसर क्या है, लंग्स में। चलिए, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दिया गया? फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दिया गया? आंसर क्या बच्चे? आर एच विक्टर के द्वारा, ठीक है। ह्यूमन ब्रेन का एवरेज वेट कितना होता है? कमेंट करेगा, ह्यूमन ब्रेन का एवरेज वेट कितना होता है? जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। लास्ट के तीन क्वेश्चन, उसके बाद सर्च करें अमनदीप शर्मा, ठीक है, अनअकैडमी पे, और शाम की क्लास मिलेगी आपको 6:45 पे फ्री क्रैश कोर्स, ठीक है, थ्योरी में, ठीक है, आप सभी के लिए होगा। बस प्रोफाइल फॉलो करके क्लास को नोटिफाई कर लेना, class one, class two, class three के नाम से दे रखा है मैंने, और सुबह की क्लास भी दे रखी है, ठीक है। 1.36 केजी इसका आंसर, ठीक है। Which one of the following chemical is associated with muscle fatigue? जल्दी से बताएगा मसल फैटिग से क्या संबंधित है, कौन सा केमिकल संबंधित है? आंसर क्या? लैक्टिक एसिड, ठीक है। हमारे शरीर में अगर ऑक्सीजन की कमी आ जाती है ना तो उसमें ना लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है, जिससे हमारे शरीर में दर्द होती है, मांसपेशियों में दर्द होती है, ठीक है। तो बस वो क्या है? लैक्टिक एसिड है, ठीक है। मसल फैटिग जो है वो कौन से केमिकल की वजह से? लैक्टिक एसिड की वजह से होता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, to reduce the tooth decay most toothpaste contain which of the following? जल्दी से बताइए, दांतों को बचाने के लिए हम टूथपेस्ट में क्या होता है? कमेंट करें क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से कमेंट करेंगे, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इसका? फ्लोराइड होता है। लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद आपको सिर्फ एक ही काम करना है, अनअकैडमी का प्रोफाइल जाके अनअकैडमी पे सर्च करना है। मैं आपको फ्री क्लासेस की बात कर रहा हूं कि आपको फ्री क्लासेस सुबह दस बजे मिलने वाली है और शाम को सिक्स फोर्टी फाइव पे मिलने वाली है। दोनों क्लासेस देखें। और यूट्यूब की एक मैराथन होगी रात को आठ बजे, किसकी? ज्योग्राफी के लिए। GK with Aman sir YouTube पे रात को आठ बजे सर्च करना, आपको वो भी मैराथन मिल जाएगी, ठीक है, जो भी बच्चा जुड़ता है, ठीक है। हाँ जी, total number of ear bones छह है। चलिए सेशन को करते हैं एंड आप जितने बच्चे देखना प्रोफाइल जरूर फॉलो कर लो, सभी के सभी प्रोफाइल फॉलो कर लो। इसके सभी क्वेश्चन जो बच गए हैं वो मैं आपको कल सुबह दस बजे अनअकैडमी पे कराऊंगा, तो आप सारे के सारे अनअकैडमी का प्रोफाइल सर्च करें, फॉलो करें, ठीक है, सारे के सारे। ये है मेरा प्रोफाइल अनअकैडमी का, दिखा देता हूं मैं एक बारी, ठीक है। This is the profile, Amandeep Sharma search करिए। सुबह दस बजे मैं कल से साइंस की सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है, साइंस की सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं। सारे के सारे प्रोफाइल फॉलो कर लेना अमनदीप शर्मा सर्च करके, ठीक है। सेशन को एंड करते हैं यहाँ पे, मिलते हैं, ठीक है, अभी शाम को सिक्स फोर्टी फाइव पीएम पे, ठीक है। ये है सिक्स फोर्टी फाइव पीएम का सीरीज का, ये सिक्स फोर्टी फाइव पीएम पे होगी फ्री थ्योरी क्रैश कोर्स, मतलब सब कुछ अनअकैडमी पे है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, ठीक है। आपको बस पढ़ना है, ठीक है। जितने बच्चे देख रहे हैं प्रोफाइल को फॉलो कर लो सारे के सारे, ठीक है। और ज्योग्राफी की मैराथन होगी रात को आठ बजे, GK with Aman sir YouTube पे सर्च करना ज्योग्राफी की मैराथन के लिए, ठीक है। जैसे इधर बायोलॉजी की होगी वैसे ज्योग्राफी की होगी, ठीक है। चलिए तो सर्च करिए अनअकैडमी पे अमनदीप शर्मा, ठीक है। आपको मेरी क्लास कल सुबह भी 10 बजे मिलने वाली है और आज शाम को 6:45 पे मिलने वाली है। दो क्लासेस हैं जो अनअकैडमी की आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। करते हैं सेशन को एंड। बाकी कोर्सेज जैसे आप सुप्रीम साइंस बैच में जुड़ सकते हैं, आपको मतलब एकदम थ्योरी पढ़नी है फुल फ्लेज बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री की कंप्लीट डायग्राम्स के साथ, तो वो आप जुड़ सकते हैं। इसमें रेलवे के कोर्स में स्टार्ट कर रहा हूं मैं। रेलवे गोल सिलेक्ट करके गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, मंथ सिलेक्ट करके एक रेफर कोड यूज करना है लाइव अमन डिस्काउंट्स के लिए, ठीक है, दिमाग पर डिस्काउंट्स के लिए। बाकी सेशन को एंड करते हैं, प्रोफाइल फॉलो करिए अनअकैडमी का, मिलते हैं दोबारा, ठीक है, दोबारा अनअकैडमी पे 6:45 पीएम पे आज।